अब यह जो दोस्तों आपका स्वागत है यह मारे चैनल चैंपियान जयत पर मैं हूं आपका दोस्त मौमाज जयर्ट अगाश तोड़ीव यह गूंग टुछार्ट दे सेकंड पाट आप प्रैक्टिस से 2.4 तो अधिव गूंग प्रैक्टिस से 2.4 अधिव गूंग प्रैक्टिस से 2.4 मैएक्स सिखा देता हूं फूरा एक एक सम्सॉल्व कर देता हूं तो क्या थे उसमें पहला इस ट्साथ करने का तो कम्पेर किस साथ करते थे जन्रल एक्वेशन के साथ एकस स्क्वेर प्लस बी एकस प्लस दो और फिर इसके बाद यहां पर डोट डोट- माइनस 4 A C find करना, B square मतलब 6 का स्क्वार, माइनस 4 A मतलब 1, C मतलब 5, 6 सीख जा 36, माइनस 4 5 जा 21 जा 20, B square माइनस 4 A C मिल गया, 16, अब इसके बाद हम लोगों का चौथा स्टेप था, X is equal to minus B plus minus root B square minus 4 A C upon 2 A, यह चौब था स्टेप था, थोड़ा लंबा फॉर्मुला है, बट यह वाब तो रिमेंबर दाट, X is equal to minus B मतलब minus 6 plus minus root 16 upon 2 into 1, अब प्लस को अलग लिखते हैं, minus को अलग, minus 6 plus 4 upon 2, और X is equal to minus 6 minus 4 upon 2, X is equal to minus 2 by 2, X is equal to minus 1 आ गया, और 1 X is equal to minus 10 by 2, X is equal to minus 5 आ गया, तो इस तरीके से हम लोगों को दो roots मिल गए, इस equation के, लास्ट में आप लोग लिख सकते हो, minus 1 and 5 are the, minus 5 are the roots of the given equation, given equation, इस तरीके से आप लोग solve कर सकते हो, so simple, चलिए second sum solve करते हैं, चलिए second sum देखते हैं, तो X square minus 3X minus 2 is equal to 0 है, the only difference between first and second sum is that, first one was in the positive sign and second one is in the negative, तो कोई बात नहीं, हम लोग फिर भी solve कर लेंगे, आसानी से, compile सबसे पहला step comparing करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे comparing, अब उसके बाद A is equal to 1, B is equal to minus 3, C is equal to minus 2, अब next step हम लोगों कर रहेगा, B square minus 4AC का, B square मतलब minus 3 का square minus 4, 1 minus 2, यह हो गया हम लोगों का total, अब minus 3 का square 9, minus minus plus 4, 2 जा 8, 9 plus 8, 17 हो गया यह, B square minus 4AC मुझे मिल गया 17, अब last step X is equal to minus B, plus minus root, B square minus 4AC, upon 2A, तो X is equal to minus minus 3, यहाँ पर बच्चे confused हो जाते, डिरेक्ट लिख देंगे minus 3, so it will be a mistake, ऐसा मत करना आप लोग, अब 2 वन जा 2 ही रहेगा, चाहें तो आप लोग लिख सकते हैं, minus minus plus 3, plus root 17 by 2, और एक answer हो जाएगा, X is equal to 3 minus root 17 by 2, very simple, just in 2 minutes, तो यह हो गया हम लोगों का second sum, हमाई थर्ड सम देखते हैं, चलिए देखते हैं, थर्ड सम, थर्ड सम में M दिखाए, बस X किरगा, यही डिफरेंस है, तो वैसे ही compare करेंगे, am square plus bm plus c is equal to 0, जो alphabet है उसी में आप लोग comparison करें, और यहाँ पे तो आपको पता ही है, क्या लिखना है, यहाँ पे आप लोगों को लिखना है, comparing, तो a is equal to 3, b is equal to 2, c is equal to minus 7, अब अगला step हम लोगों का क्या था, b square minus 4 ac find करना, तो b की जगहां 2 का स्क्वाइर, minus 4, 3 minus 7, 2 का स्क्वाइर 4, minus minus plus 4, 3 यह 12, 7 जो 84, यह हो गया 88 हम लोगों का, b square minus 4 ac, अब बात करते हैं, x की तो x का फॉर्मुला है, minus b plus minus root, b square minus 4 ac, upon 2 a, तो x is equal to minus 2, plus minus root 88, upon 2 into 3, x is equal to minus 2, plus minus root 88, upon 6, अब इसके बाद हम लोग देखेंगे, क्या हम लोग 88 को, root से बाहर निकाल सकते हैं, चलिए देखते हैं 88 को, 2 से 44, फिर 2 से 22, फिर 2 से 11, फिर 11 बन जा 11, तो हम लोग देखें, तो 2 into 2 into 11 आया है, मतलब दो बाहर 2 हम लोगों को दिख गया है, तो 1 2 को हम लोग बाहर निकाल सकते हैं, चाहें तो आप लोग ऐसा भी छोड़ देंगे, तो भी चलेगा, बट निकाल देंगे तो और बेटर हो जाएगा, तो X is equal to minus 2 plus 2 root 22, क्योंकि 2 11 जा 22 और एक 2 बाहर आगया, upon 6 रहेगा, और एक बार X is equal to minus 2 minus 2 root 22, upon 6 रहेगा, ठीक है, आई यह आगे बढ़ते हैं, अब X is equal to, हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, 2 को common ले लेंगे, तो 2 को common लेंगे, तो minus 1 plus root 22 by 6, और यहाँ पर X is equal to minus 2, 1 minus root 22, plus root 22 by 6, अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर cutting करेंगे, तो वन जा 2, तो त्री जा 6, तो वन जा 2, plus root 22 by 3, और यहाँ पर X is equal to, minus 1 minus root 22 by 3, इस तरीके से हो गया, हम लोगों का third sum, तो so simple है, बाट 88 को बाहर निकालना, शाहद आप लोगों के लिए difficult पड़ेगा, तो 2-3 बार यह sum को practice करें, आईए fourth sum देखते हैं, आईए, next question है, 5M square minus 4M minus 2 is equal to 0, चलिए comparing करते हैं, तो AM square plus BM plus C is equal to 0, यहाँ पर लिखेंगे dot dot comparing, अब अगला step ABC find करना, तो A हो गया 5, B हो गया minus 4, C हो गया minus 2, अब हम लोग find करेंगे, B square minus 4AC, B square minus 4AC, B square है minus 4 का square minus 4, 5 minus 2, 4 का square 16, minus minus plus 4, 5 जए 22 जा, 40, तो यह होगे हम लोगों का 40, तो यह होगे 56, तो B square minus 4AC, अब find करते हैं, अब X के लिए, X is equal to minus B, plus minus root B square, minus 4AC, upon 2A, यह values लिख लेते हैं, X is equal to minus minus 4, plus minus root 56, upon 2 into 5, यह A है, अब X is equal to 4, plus minus root 56, upon 10, यतना समझा, अब X is equal to 4, plus root 56, upon 10, और एक X is equal to 4, minus root 56, upon 10, अब यहाँ पर हम लोग 56, 6 को root से बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, तो 56, 228 जा, 214 जा, 27 जा, 7 बन जा, तो 2 into 2 into 2 into 7, 2 root 2 की जोड़ी हम लोग बाहर निकाल सकते हैं, तो X is equal to 4, plus 2 root 14, upon 10, और X is equal to 4, minus 2 root 14, upon 10, फिर से हम लोग common लेंगे, common लेंगे तो 2 common हो जाएगा, यहाँ पर बचेगा, 2 plus root 14, upon 10, और यहाँ पर भी 2 common हो जाएगा, तो अंदर बचेगा, 2 minus root 14, upon 10, अब काटते हैं, तो 2, 1, 2, 2, 5, चलिए, अब X is equal to हो जाएगा, 2 plus root 14 by 5, और X is equal to हो जाएगा, 2 minus root 14 by 5, चलिए, आप करते हैं, फिफ्ट सम, लोग फिफ्ट सम से डरते होंगे, विकाज उन लोगों को, upon में दिखता होगा, 3, बट 3 को हम लोग कर देते हैं, फ्री, क्योंकि हम लोग मल्टिप्लाइ कर देंगे, by 3, on both side, दोनों साइड मल्टिप्लाइ करेंगे, तो 3Y स्क्वार हो जाएगा, plus Y हो जाएगा, और is equal to 6 हो जाएगा, तो 3Y स्क्वार, plus Y minus 6 is equal to 0, यह equation तयार अब करते हैं, comparison, तो AY स्क्वार, plus BY plus C is equal to 0, A is equal to 3 हो जाएगा, B is equal to 1 हो जाएगा, C is equal to minus 6 हो जाएगा, चलिए, B square minus 4AC करते हैं, तो B square मतलब 1 का square minus 4, 3 minus 6, 1 minus minus plus 4, 3 is 12, 6 is 72, यह हो जाएगा 73, B square minus 4AC, अब X find करते हैं, तो X find करने का formula है, minus B plus minus root, B square minus 4AC, upon 2A, तो X is equal to minus 1, यहाँ का B, plus minus root 73, upon 2 into 3, तो X is equal to minus 1, plus root 73, upon 6, और 1 X is equal to हो जाएगा, minus 1, minus root 73, by 6, चलिए, यह दो हम लोगों को answers, मिल गए, बढ़ते हैं, 6 तसम की ओर, 5X square plus 13X, plus 8 is equal to 0 है, शुरुवात महीं से करेंगे, AX square plus BX plus C is equal to 0, A is equal to 5, B is equal to 13, C is equal to 8, यहाँ पर लिखेंगे, comparing, दो स्टेप्स पूरे होंगे, तीसरा स्टेप हम लोगों का है, B square minus 4AC, 13 का square minus 4, 5, 28, 13 का square 169, 4, 5, 28 या, 160, तो यह हो गया 9, तो B square minus 4AC मिला 9, यह fix हो गया है कि जो X होगा, उसमें जो B square minus 4AC होगा, वो root से बाहर आएगा, because 9 है और 9 का root होता है, 3, चलिए, X is equal to minus 13, plus minus root 9, upon 2 into 5, तो X is equal to minus 13, plus 3 upon 10, और एक X is equal to हो जाएगा, minus 13, minus 3 upon 10, अब X is equal to हो जाएगा, minus 10 by 10, और एक X is equal to हो जाएगा, minus 16 by 10, तो X is equal to minus 1, और यहाँ X is equal to minus 8 by 5, तो यह होगी हम लोगों का 6 तसम, लोग से खाएगे कि यार, answer तो upon में आया है, पता नहीं, answer correct है या नहीं, बट दोस्तों upon में answer वाले ही आता है, बट answer correct है, यह चेक करना है तो आप लोग, जो X की value है दोनों, उसको यहाँ पी equation में आप लोग put करें, अगर वही answer मिलता है, मतलब answer correct है, चलिए अब last sum करते हैं, तो last question हम लोगों का root में है, तो बहुत सारे लोग root को देखे, reboot हो जाते हैं, डर जाते हैं, X square plus 2 root 3X plus 3 is equal to 0, यह हम लोगों का question, let's solve it, सबसे पहले करेंगे compare, AX square plus BX plus C is equal to 0, comparing, इसको क्या लिखेंगे हम लोग, comparing, अब A is equal to 1, B is equal to 2 root 3, C is equal to 3, इतना हो गया, और find करेंगे, minus 4AC बोले तो 2 root 3 का square, minus 4AC, 2 root 3 का square मतलब 4 into 3, minus 4 3 का 12, यह आगे है 12 minus 12, यह लो, B square minus 4AC तो 0 आगया, अब इसी पहें सब लोग डर जाएंगे कि भाई, कहीं answer wrong तो नहीं जा रहा है, बिल्कुल सही है, 0 भी तो हो सकता है, X is equal to minus B plus minus root B square minus 4AC, upon 2A, यह है formula, formula में answer ढूंडते हैं, X is equal to minus 2 root 3, plus root 0, upon 2A मतलब 2, root 0 का कोई value नहीं होता है, तो यह हम लोगों का नहीं रहेगा, तो X is equal to minus 2 root 3 upon 2, और X is equal to minus 2 root 3 upon 2, तो दोनों का answer क्या होगा, same होगा, क्या answer होगा, minus root 3, या फिर minus root 3, या आपके पास option नहीं है, दोनों जो roots हैं, equation के वो same same है, तो root देखके कभी घबराना नहीं, क्योंकि root वाला समताबड देखे, कितना जल्बी solve हो गया, तो answers कितने हैं, minus root 3 और minus root 3, तो यह था हम लोगों का practice 2.4, और मुझे लगता है कि आज में कुछ ज़्यादा ही तेज चला गया, सिर्फ 13 मिनट में मैंने साधे sums करा दिये, तो दोस्तों उमीद है आप भी फटा फट सीख लेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग 2.5 पर बढ़ेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, दा गुड दा बाए,